हाय नमस्कार, मैं हूं प्रशांत और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं फिल्म gangubai kathiawadi का review पिक्चर बाजी विद प्रशांत में। gangubai kathiawadi, जिसका काफी बेसब्री से इंतजार था क्योंकि ये फिल्म एक तो एक लंबे पैंडेमिक गैप के बाद जिस तरह से सिनेमा घरों को ब्रेक लगा था, उसमें हिंदी सिनेमा की एक ऐसी फिल्म थी जिस पर काफी निगाहें थी, क्योंकि sanjay leela bhansali की फिल्म alia bhatt काफ़ी पावरफुल नजर आ रही थी ट्रेलर्स में और काफ़ी इंतजार था और इसी वजह से मैंने भी इस फिल्म को फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखा। और इस फिल्म को लेकर मेरी पहली राय यही बनती है कि ये अच्छी फिल्म है। याद रखिए, ये एक अच्छी फिल्म है, बहुत अच्छी या कमाल की नहीं, जो कि हो सकती थी वो इसलिए क्योंकि उम्मीदें ज्यादा थी, क्योंकि ये sanjay leela bhansali की फिल्म थी, alia bhatt ट्रेलर्स में काफी प्रॉमिसिंग लग रही थी, लेकिन ये सिर्फ एक अच्छी फिल्म रह जाती है। अगर हम कहानी की बात करें तो ये कहानी है गुजरात से मुंबई की बदनाम गली कमाठीपुरा में लाकर बेची गई गंगा के gangubai माफिया क्वीन बनने की, जो कि 4000 औरतों की, जो कि इस रेड लाइट एरिया में काम करते हैं, उनके हक और हकूक की आवाज बुलंद करती है। क्या वो ट्विस्ट और टर्न्स हैं जिसकी वजह से गंगा से gangubai वो बनती है, माफिया क्वीन बनती है। ajay devgn का आखिर इस फिल्म में क्या एलिमेंट है, या बाकी के जो किरदार हैं जिसमें रजिया सुल्तान के किरदार में विजय राज हैं, इसके अलावा हम बात करें तो Jim Sarbh हैं जो कि एक जर्नलिस्ट के रोल में हैं, तो ये सब किस तरह से gangubai kathiawadi के जिंदगी में दाखिल होते हैं, उनका क्या रोल है, इसके लिए आपको फिल्म देखनी पड़ेगी। अगर हम बात करें sanjay leela bhansali की इस फिल्म की, तो sanjay leela bhansali की इस फिल्म में बहुत कुछ है जो आंखों को अच्छा लगता है, लेकिन मन में जगह बना पाने में वो चीजें कहीं-कहीं बेअसर होती हैं। जी हां, अगर हम बात करें तो ये फिल्म खुलती है जब तो एक अलग तरह का चार्म लेके खुलती है, रेट्रो फील के साथ खुलती है और इस फिल्म में आपको बेगम अख्तर की गजलें, ठुमरी, इन सब का माहौल नजर आएगा। और किसी भी एक हॉलीवुड इंटरनेशनल जो फिल्म होती है और वो जिस स्केल पर बनती है, अपने आर्ट डायरेक्शन में, अपने रेट्रो फील के साथ जिस तरह बनती है, उस लेवल का जो कह सकते हैं कि आर्ट अचीव किया गया है gangubai kathiawadi में। इसके साथ ही ढेर सारे पावरफुल सीन्स हैं। जी हां, बहुत ज्यादा पावरफुल सीन जो कि ज्यादातर alia bhatt के हक में आए हैं और वो उनके साथ जबरदस्त तरीके से न्याय करती हैं। कमाल का उन्होंने दमदार परफॉर्मेंस दिया है। और दमदार जब मैं कहता हूं तो सिर्फ यही नहीं कहूंगा कि पावरफुल सीन्स में, प्रभावशाली सीन्स में, बल्कि जिस इंटेंसिटी के साथ वो इमोशनल सीन्स भी करती हैं वो दर्शकों की आंखें नम कर जाता है। लेकिन मुश्किल क्या है कि ये जो पावरफुल सीन्स आते हैं इनके बीच-बीच में अचानक से ब्रेक आ जाता है, चाहे वो गानों के जरिए हो या फिर एक ऐसे लंबे सीन के जरिए हो जहां पर दर्शक ऊबने लगता है। और यही वजह है कि जो कनेक्ट है वो दर्शकों के साथ ये फिल्म कहीं-कहीं बना पाने में नाकाम होती है। एंटरटेनिंग है, जी हाँ, इस फिल्म में को आपको देखने में कहीं भी, भी एंटरटेनमेंट वैल्यू कम नजर नहीं आएगी। जैसा मैंने कहा कि ढेर सारे पावरफुल सीन्स हैं, ढेर सारे कैरेक्टर्स हैं, लेकिन इन कैरेक्टर्स का इस्तेमाल जिस तरह से किया गया है उसमें सबसे पावरफुल जो कैरेक्टर था, जो विजय राज का कैरेक्टर था, उसी कैरेक्टर को कहीं ना कहीं इस फिल्म में वेस्ट किया गया है, जाया किया गया है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि रजिया जो बेगम है, जो कि एक तरह से कह सकते हैं कि सबसे नेगेटिव कैरेक्टर है और सबसे खिलाफ खड़ी है gangubai kathiawadi के, लेकिन उसी कैरेक्टर के साथ जो एक कॉन्फ्लिक्ट होना चाहिए, जो क्लैश होना चाहिए था gangubai के, कुछ ढेर सारे सीन्स होने चाहिए थे, कुछ दांव पेच होने चाहिए थे, वो राइटिंग में नहीं रखे गए हैं। और यही वजह है कि विजय राज जैसे बेहतरीन एक्टर का इसमें इस्तेमाल उतने अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है। वो फिर एक कैरेक्टर ही बनकर रह जाते हैं, उनका कोई बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रोल नजर नहीं आता। लेकिन बाकी कैरेक्टर्स में अगर हम बात करें ajay devgn की, तो वो जमे हैं। सुल्तान मिर्जा वाला ही थोड़ा सा उनका पुट आता है, वो कि रहीम लाला के किरदार में है, लेकिन आ, मज़ा आता है जो स्क्रीन पर जब वो आते हैं तो अच्छा लगता है। एक जर्नलिस्ट के रोल में Jim Sarbh, जी हाँ, आखिरी के कुछ मिनटों में आते हैं वो, लेकिन उतने में ही अपना असर छोड़ जाते हैं। इसके अलावा हम बात करें सीमा पावा की, ज़बरदस्त ज़बरदस्त एक्टर हैं वो और उसी तरीके का उनका किरदार है जो कि इस फिल्म में फबता भी है। फिल्म की अगर अच्छाई की बात करें तो जैसा मैंने कहा कि इस फिल्म के डायलॉग्स, इस फिल्म के पावरफुल सीन्स, इसका माहौल, इसकी थीम और जो क्लासिक सिनेमा के बीच-बीच में एलिमेंट्स हैं जहां पर एलपीज आपको दिखती हैं, आपको ग्रामोफोन दिखता है, आपको पुरानी फिल्मों के पोस्टर्स दिखते हैं, एक थीम, कलर थीम जो दिखती है, ये सब अच्छा लगता है। लेकिन जो अगर मुश्किलों की बात करें तो जैसे मैंने कहा इस फिल्म की लंबाई एक बहुत बड़ी मुश्किल है, फिल्म लंबी ज़्यादा बनाई गई है। गाने जो हैं वो ज़बान पर भले ना चढ़ें, लेकिन ये गाने का जो पिक्चराइजेशन है, यानी फिल्म जब चलती है तो इन गानों को देखते वक्त आपको अच्छा लगता है। इसके अलावा टेक्निकल पहलू की अगर हम बात कर लें तो इस फिल्म का cinematography, art direction, background score, ये सब बहुत ज़बरदस्त है। और अगर इस फिल्म की कोई हीरो है तो वो है alia bhatt. जी हाँ, क्या ज़बरदस्त तरीके से इस किरदार को जिया है, क्योंकि ये आसान किरदार नहीं था। alia bhatt को एक तो गुजराती एक्सेंट के साथ हिंदी बोलनी थी, दूसरा कि बहुत मुश्किल होता है जब आप एक एक्सेंट पकड़ें और उसके साथ ही अदाकारी की इंटेंसिटी भी, यानी उतनी ही प्रभावशाली एक्टिंग भी कर पाएं, क्योंकि एक ही वक्त पे आपको डायलॉग भी पकड़ना है, एक ही वक्त पे आपको अपना जो पावरफुल तरीका है, जो alia bhatt की एक्टिंग जानी जाती है जिसे इसके लिए, उसको पकड़ना है। तो alia bhatt ने इन दोनों का बैलेंस जबरदस्त तरीके से बिठाया, खासतौर पे इमोशनल सीन्स हो या फिर बात करें स्ट्रॉन्ग सीन्स हो जहां पर वो पूरी तरह से हावी होती नजर आती हैं, इन सभी सीन्स में उनका काम देखने लायक है। तो ये फिल्म देखने लायक है, थिएटर्स में देखने लायक है। लेकिन sanjay leela bhansali की बाकी फिल्मों की तरह यह बहुत ज्यादा मजबूत नहीं है। मेरी ओर से फिल्म को पांच में से साढ़े तीन स्टार, एक मौका दिया जाना चाहिए।